सीरियल मन की आवाज़ प्रतिज्ञा में प्रतिज्ञा की जेठानी केसर का किरदार निभाने वाली aalika sheikh ने तीन साल पहले इस इंडस्ट्री को टाटा बाय बाय कह दिया था, लेकिन सीरियल प्रतिज्ञा से अपने करियर की शुरुआत करने वाली aalika sheikh को जब प्रतिज्ञा टू का ऑफर आया तो वो इंडस्ट्री में वापस एंट्री करने से खुद को रोक नहीं पाई। प्रतिज्ञा के सीजन बंद होने के बाद वो बहुत डिप्रेस हो गई थी। उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया कि उस समय मैं अपने आप से बहुत निराश हो गई थी क्योंकि मुझे लगने लगा था कि मुझमें बहुत कमियां हैं। इस इंडस्ट्री में दूर-दूर से मेरी फैमिली से कोई नहीं है। मैं अपने परिवार के खिलाफ जाकर इस इंडस्ट्री में आई हूँ। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं एक्ट्रेस बनूंगी। मैं मस्ती मस्ती में अपने फ्रेंड्स के साथ उनके मैं मस्ती मस्ती में अपने फ्रेंड्स के साथ उसके ऑडिशन में जाती थी। वहाँ पर सब मुझे स्क्रिप्ट पकड़ा देते थे और कहते थे ऑडिशन दो, मैं मना कर देती थी, लेकिन फिर मस्ती मस्ती में अपनी फ्रेंड के साथ ऑडिशन दे देती थी। ऐसा करते करते मेरी एक्टिंग करियर की शुरुआत हुई। जब मुझे पहली बार प्रतिज्ञा शो मिला तो मुझे लगा कि मैं स्ट्रोंग हो गई हूँ और मैंने अपनी कमियों को दूर कर लिया है। लेकिन जब ये शो बंद हो गया तो मैंने काफ़ी ऑडिशन दिए और मैं लीड रोल करना चाहती थी। मैंने लीड रोल के लिए बहुत ट्राई किया लेकिन मुझे नहीं मिल रहा था। मैं थोड़ी डिप्रेस्ड हो गई। साथ ही उस समय मेरी पर्सनल लाइफ में मेरे एक्स बॉयफ्रेंड के साथ रिश्ता सही नहीं चल रहा था। ऊपर से काम नहीं मिलना जैसा मैं चाहती थी। काम अगर मिल भी रहा था तो पैसे कम मिल रहे थे। तो उस समय मुझे अपने आप से बहुत चिढ़ मचने लगी। कई बार तो मेरे मन में ऐसे ख्याल आ रहे थे कि मैं अपने आप को ख़त्म कर दूं, लेकिन खुशकिस्मती है कि मुझे सही समय पर रोहिन का साथ मिला। वो बहुत ही पॉजिटिव इंसान है। उनके साथ रहते रहते चीज़ें पॉजिटिव होने लगी। बहुत सारी चीज़ें उन्होंने मुझे सिखाई और मुझे हौसला भी दिया। उसके बाद मैंने फिर से अपने एक्टिंग करियर पर ध्यान दिया। आपको बता दें कि प्रतिज्ञा के सीज़न बंद होने के बाद 2013 में aalika sheikh ने लाइफ ओके के सीरियल सावित्री में मृतिका का किरदार निभाया था। 2015 में जी टीवी के सीरियल तुम ही हो बंधु सखा तुम ही में विनती का किरदार निभाया। सावधान इंडिया में कई सारे रोल किए और 2016 में स्टार प्लस के सीरियल परदेश में है मेरा दिल में दिलराज कौर का किरदार निभाया।